Welcome students on RISHABH IAS ACADEMY. तो आज की ये वीडियो बहुत ख़ास है। जितने भी 2020 में अब तक के सबसे इम्पोर्टेंट इंडेक्स है मैं आज आपको बताऊंगा, उनमें भारत की रैंकिंग, उन्हें कौन जारी करता है और जो उनके बारे में मुख्य विशेषताएं हैं जो UPSC और UPPCS जैसे एग्ज़ाम में पूछी जाती है वो सब बताऊंगा। तो अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। वैश्विक लैंगिक अंतराल report 2020, global gender gap report इसे कहते हैं इंग्लिश में। तो इसे जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF, और इसमें चार विषय हैं जिनके आधार पर एक सौ तिरपन देशों को रैंक दी जाती है। और आर्थिक भागीदारी और अवसर पहला है, शैक्षणिक उपलब्धि दूसरा, स्वास्थ्य और उत्तरजीविता तीसरा, राजनीतिक सशक्तिकरण चौथा। तो भारत को एक सौ तिरपन देशों में 112 स्थान प्राप्त हुआ है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लैंगिक अंतराल के मामले में भारत की कितनी खराब स्थिति है। और इसका जो सबसे अगर कोई विषय ऐसा है जिसमें भारत की रैंकिंग मतलब अच्छी है इन चारों में से, तो वो राजनीतिक सशक्तिकरण में तो सुधार हुआ है, लेकिन अन्य जो तीन ये मामले हैं इनमें ये पिछड़ा हुआ है। Women business and law index 2020 इसे जारी करता है विश्व बैंक, और भारत इसमें 190 देशों की सूची में 117वें पायदान पर है। वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक 2020 ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स इसे भी जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। और एक खास बात यह है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा ये जो सूचकांक है 2020 वाला, ये पहली बार जारी किया गया है। इसमें बयासी देश शामिल थे जिनमें भारत का छिहत्तरवां स्थान था। अगर सामाजिक गतिशीलता की बात करें तो यह सामाजिक गतिशीलता किसी व्यक्ति की व्यक्तिगत परिस्थिति में परिवर्तन, यानी अपने माता-पिता की तुलना में समझा जा सकता है कि कोई बेटा अपने माँ-बाप की तुलना में ज़्यादा पढ़ रहा है, ज़्यादा स्वस्थ है, अच्छी स्थिति में है, इस तरीके से तुलना करके अपनी पहले वाली पीढ़ी से सामाजिक गतिशीलता का स्तर का पता लगाया जाता है। तो भारत की इसमें रैंकिंग है 76। लोकतंत्र सूचकांक इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी, भारत 10 स्थान की गिरावट के साथ इक्यावनवें स्थान पर है। और भारत की जो इसमें कैटेगरी है वो है दोषपूर्ण लोकतंत्र। जो इसमें चार तरह के मानक हैं, पूर्ण लोकतंत्र, दोषपूर्ण लोकतंत्र, हाइब्रिड शासन और सत्तावादी शासन। तो आप देख सकते हैं भारत इसमें दूसरी कैटेगरी जो है दोषपूर्ण लोकतंत्र उसमें है। वैश्विक प्रति-, प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 इसे जारी करता है इनसीड बिजनेस स्कूल, और भारत का इसमें स्थान है 72, बहत्तरवां।
ये एक इम्पोर्टेंट सूचकांक है, ये यूपीएससी में पूछा भी जा चुका है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2019 करप्शन परसेप्शन इंडेक्स, इसे कौन जारी करता है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। और भारत 180 देशों में 80वें स्थान पर है, जबकि 2018 में इसका स्थान था 78, यानी कि दो स्थान की गिरावट हुई है। वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 international intellectual property index US chamber of commerce का जो ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर है उसके द्वारा ये जारी किया जाता है। भारत को तिरपन देशों में चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि 2019 में इसे 50 देशों में 36वां स्थान मिला था। इसमें शीर्ष पर जो देश हैं वो है यूएसए, ब्रिटेन और France. World wide educating for the future index Economist Intelligence Unit द्वारा जारी, भारत को पैंतीस पैंतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। यह सूचकांक छात्रों को कौशल आधारित शिक्षा से लैस करने की दिशा की क्षमताओं के आधार पर रैंक प्रदान करता है। तो ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। आशा करता हूँ ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होंगे। आप इन्हें याद कीजिए और आप चैनल पर विजिट की कीजिए, वहाँ चैनल सब्सक्राइब करिए। आपके लिए वहाँ करंट अफेयर का क्रैश कोर्स भी शुरू किया गया है जो एकदम फ्री है। तो चलिए लेता हूँ इजाज़त, धन्यवाद।